देखिए फ्रेंड्स, आज की ड्रेस बनाएंगे हम कान्हा जी के लिए दो कलर की वूल से। ये देखिए हमारे यहाँ पे ये इस तरीके की वूल है, ये बेबी वूल है फ्रेंड्स। आप वर्धमान में जो ऊन आती है आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए एक मैं यहाँ ये ऊन यूज़ कर रही हूँ। ये देखिए बहुत ही पतली ऊन आती है। ये देखिए ये वाली ऊन हम यूज़ करते हैं, जैसे हम किसी भी चीज़ पे ऊन से कढ़ाई वगैरह करते हैं तो वहाँ पे हम ये वाला ऊन यूज़ करते हैं। तो ये बहुत पतली ऊन होती है। अगर आपको ये ऊन यूज़ करनी हो कोई भी ड्रेस बनाने के लिए कान्हा जी की, क्योंकि बहुत सॉफ्ट होती है, तो आप इसको डबल करके देखिए इस तरीके से गुल्ले बना सकते हैं। और मैंने भी इसी तरीके से बना रखा है। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये ब्लू कलर का ऊन ले लेंगे और यहाँ पे देखिए हमारा two point five M M का क्रोशिया हुक हमने ले रखा है। ये देखिए सबसे पहले हमें यहाँ पे इस तरीके से नॉट लगाना है और ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे क्रोशिया हुक डालना है और इसे निकाल लेना है। थोड़ा सा हमें यहाँ पे टाइट करना है, इतना टाइट करेंगे जिससे कि हमारा क्रोशिया हुक अच्छे से मूव कर सके। अब देखिए हमें यहाँ पे चेन लेनी है, एक दो तीन चार पाँच, इस तरीके से हमें यहाँ पे पूरी तीस चेन लेनी है फ्रेंड्स। तो चलिए तीन तीस चेन बना लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पे तीस चेन टोटल बना ली है। अब देखिए एक चेन तो हमारी क्रोशिया हुक में है ये। इसके बाद हमें क्या करना है, एक दो दो चेन छोड़नी है और तीसरी चेन में से इस तरीके से क्रोशिया हुक डालना है और यहाँ से उनको इस तरीके से निकाल लेना है। टोटल हो गई हमारे यहाँ पे तीन फंदे। सबसे पहले हमें दो निकालने हैं, फिर से दो निकालने हैं। तो ये हो गया फ्रेंड्स एक हमारा डबल क्रोशिया। इसके बाद देखिए जो हमारी बिल्कुल नेक्स्ट चेन आ रही है उसमें से भी हमें इसी तरीके से करना है। पहले हमें देखिए यहाँ पे दो चेन निकालेंगे, फिर से दो चेन निकालेंगे। ये हमारा डबल क्रोशिया होता है फ्रेंड्स। और देखिए जो नेक्स्ट चेन है उसमें से भी हमें इसी तरीके से करना है। पूरी रो हमें इसी तरीके से कंप्लीट करनी है। सभी चेनों में से हमें एक एक बार डबल क्रोशिया करके ये पूरी रो कंप्लीट कर लेनी है। तो चलिए कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पे पूरी रो इस तरीके से कंप्लीट कर ली है। डबल क्रोशिया बनाया देखिए हमने यहाँ पे, और तीनों जो तीस चेन ली थी टोटल हमारे यहाँ पे डबल क्रोशिया हो गए हैं। अब देखिए हमें नेक्स्ट रो में क्या करना है, यहाँ से हमें दो चेन लेनी है। देखिए दो चेन ले ली, इस तरीके से पट्टी को हमें पलटना है। अब देखिए फर्स्ट चेन पे तो हमारा ये दो चेन लिया है, इसको एक हम डबल क्रोशिया मानते हैं। अब इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट चेन आती है बिल्कुल उसमें हमें डबल क्रोशिया करना है। ये देखिए हो गया। अब नेक्स्ट चेन में हमें डबल क्रोशिया करना है इसी तरीके से।
तो ये देखिए जो हमारा जो स्टार्टिंग में हम दो चेन लेते हैं ना, उसको भी हम एक डबल क्रोशिया ही मानते हैं। तो ये रो भी फ्रेंड्स हमें इसी तरीके से पूरी कंप्लीट करनी है डबल क्रोशिया करके। तो चलिए हम इस रो को कंप्लीट कर लेते हैं। सेम इसी तरीके से हमें डबल क्रोशिया करके पूरा कंप्लीट करना है। ये देखिए फ्रेंड्स हमने ये सेकंड रो भी इसी तरीके से कंप्लीट कर ली है। अब हम आ गए हैं बिल्कुल लास्ट में। यहाँ से देखिए हमने दो चेन लेके एक डबल क्रोशिया जो मानते हैं, ये जो हमारा दो चेन का डबल क्रोशिया होता है, ये वाला जो चेन होती है हमें स्किप नहीं करनी होती है। वैसे आपको लगेगा कि आप यहाँ पे कोई भी डबल क्रोशिया नहीं है, लेकिन इसे हमें क्या करना होता है, स्किप नहीं करना होता है फ्रेंड्स। अगर स्किप करेंगे तो हमारी जो पट्टी है ना ये तिरछी चली जाएगी। इसकी जो शेप है बिल्कुल हमें स्ट्रेट चाहिए अगर आप बनाते हैं तो इस, इस तरीके से ये लास्ट वाला भी आपको ज़रूर इसमें बिनना होगा, इसको कभी भी स्किप ना करें, ठीक है फ्रेंड्स। जब भी हमारी ये स्ट्रेट स्ट्रेट पट्टी आएगी और इसके बाद देखिए हमें एक रो और डबल क्रोशिया की बनानी है। दो चेन लेके पट्टी को पलटेंगे और इसी तरीके से जैसे हमने बनाया था सभी चेनों में से एक एक डबल क्रोशिया लेके पूरी पट्टी को कंप्लीट कर लेंगे। टोटल हमारी यहाँ पे देखिए तीन डबल क्रोशिया की तीन लेयर बन जाएंगी, हमारी तीन रो बन जाएंगी। तो चलिए मैं इस रो को भी ऐसे ही कंप्लीट कर लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारे यहाँ पे लगभग तीन तैयार हो गए, लगभग पूरी तीन रो कंप्लीट कर लिया हमने ब्लू कलर से। अब हमें यहाँ पे देखिए एक चेन लेनी है और एक चेन लेने के बाद जो हमारी नेक्स्ट चेन आएगी, देखिए फर्स्ट जो हमारी स्टार्टिंग की चेन होती है उस पर हमने एक चेन ले लिया, उससे जो नेक्स्ट चेन है उस पर हमें देखिए ये तीन चेन आ गई हैं, इसको हमें तीनों को एक साथ उतार देना है, इसे कहते हैं हाफ डबल क्रोशिया। इसी तरीके से देखिए जो नेक्स्ट चेन है उसमें भी हमें ऐसे ही करना है, हाफ डबल क्रोशिया करना है। इस पूरी रो में हमें डबल क्रोशिया नहीं करना है फ्रेंड्स, सब पे हमें सभी चेनों में से एक एक हाफ डबल क्रोशिया करना है, देखिए इस तरीके से। और इसी तरीके से करने के बाद ये रो कंप्लीट कर लेंगे। तो ये देखिए हमें इसी तरीके से ये जो तीन चेन लेके हम एक साथ उतारते हैं उसे एक हाफ डबल क्रोशिया कहते हैं। तो ये पूरी रो हम इसी तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। चलिए मैं इसे कंप्लीट कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स ये हाफ डबल क्रोशिया की हमने यहाँ पे रो कर ली है पूरी, तीन तो हमने डबल क्रोशिया की रो कंप्लीट किया और एक हाफ डबल क्रोशिया की। अब देखिए इतना करने के बाद हमें यहाँ पे इस तरीके से धागे को कट कर देना है। सिंपली हमें यहाँ पे नॉट लगा देनी है। देखिए मैंने यहाँ पे एक इस तरीके की पट्टी पहले से ही बना के रखी है। टोटल हमने यहाँ पे दो पट्टी बना ली है। ये देखिए आप इसे एक के ऊपर एक रखेंगे बहुत ही आराम से ये आ जाएगा। देखिए तो हमारी टोटल यहाँ पे दो पट्टी हो गई है। अब इतना करने के बाद हमें पहले सुई में ऊन डाल लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे मैचिंग का ही सुई में धागा डाल लिया, बड़ी सुई ली है मैंने यहाँ पे। आप देखिए जो हमारे दोनों हिस्से हैं इसको हमें किस तरीके से स्टिच करना है, ऐसे रखेंगे इसे।
दोनों को बराबर इस तरीके से रखते हुए ये देखिए इस तरीके से हमें यहाँ से स्टिच करना है। आप चाहे तो ये जो धागा है इसको हम यहाँ पे इसमें नॉट लगा देंगे, जिससे कि हमारा धागा भी यहाँ पे एडजस्ट हो जाएगा। ये देखिए हमारे इस तरीके से हमने यहाँ पे नॉट लगा दिए, इससे बहुत अच्छे से ये हम यहाँ पे एडजस्ट कर देंगे सिलाई के साथ साथ ही। तो ये देखिए हमें इस तरीके से सिलना है। ये देखिए चेन होती है ना फ्रेंड्स, एक चेन आप इधर से इस वाली पट्टी की ले लीजिए, एक इधर से। तो इस तरीके से अगर आप स्टिच करेंगे तो आपकी बिल्कुल बराबर बराबर स्टिच हो जाएगा दोनों पीस। कभी भी आप कोई भी जो woolen के कपड़े होते हैं इस तरीके से आपको स्टिच करना हो तो आप इस तरीके से स्टिच कर सकते हैं। देखिए एक एक चेन दोनों साइड से पकड़ेंगे तो फिर ये बिल्कुल भी आगे पीछे नहीं हो पाएगा, दोनों पीस हमारे बिल्कुल बराबर बराबर यहाँ पे जॉइंट हो जाएंगे। अब हमने यहाँ पे दो तीन टाँके लगा दिए हैं। तो इतना करने के बाद हमें क्या करना, देखिए ये धागे भी हमारे यहाँ पे अच्छे से एडजस्ट हो जाएंगे। और हमें स्टिच कहाँ तक करना है ये देखिए, जितना भी हमारी इसकी लंबाई है इसको हमें तीन बार फोल्ड करना है। एक बार ऐसे करेंगे इतना और एक बार इतना, तो मतलब बराबर तीन हिस्से करके आप इस तरीके से यहाँ पे मार्क भी लगा सकते हैं। ये देखिए इतना इतना हमें यहाँ पे तीसरा हिस्सा जो है हमें यहाँ पे स्टिच करना, बाकी हमें ओपन छोड़ देना है। तो हम यहाँ तक इसे स्टिच कर लेंगे। ये देखिए हमने यहाँ तक कर लिया है स्टिच। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, पक्का कर देना है। एक दो बार नॉट लगाएंगे इस तरीके से। नॉट लगा के हमें जो एक्स्ट्रा ऊन है इसे कट करके निकाल लेना है। और निकालना कैसे धागे को, ऐसे हमें जो हमने धागे से सिलाई लगाई है वहाँ ले जाना है ऊन को, और यहाँ ले जाने के बाद आप इसे कट कर दीजिए। इस तरीके से हमारा देखिए स्टिच हो गया इतना। ठीक है फ्रेंड्स, अब हमें इसे ऐसे करके स्टिच करना है। ये देखिए ऐसे करके हमें यहाँ पे स्टिच करना है। इसी धागे से हम यहाँ पे स्टिच कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हमें ये साइड वाला जो ये पोर्शन है ये हमें सिल लेना है। ये हमारा देखिए धागे हैं, इसको भी हम साथ के साथ यहाँ पे एडजस्ट कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पे स्टिच करना है। बहुत ज़्यादा स्टिच नहीं करना है, थोड़ा सा ही करेंगे। ये देखिए बस हमें इतना ही स्टिच करना है। और यहाँ से देखिए हमने धागे एडजस्ट कर दिए हैं तो हम यहाँ से कट कर देंगे। बाद में ये धागे नहीं निकलते हैं, रेशा रेशा होता है हमारे जो ऊन होता है ना, तो उसमें रेशा रेशा होता है। एक बार आप इसमें स्टिच कर देंगे तो फिर ये जहाँ की तहाँ सेट हो जाता है बहुत अच्छे से। तो इतना सा देखिए हमें यहाँ पे स्टिच करना था, बहुत ज़रा ज़रा सा, मुश्किल से हमने यहाँ पे आधा इंच का स्टिच किया है, इससे ज़्यादा हमें स्टिच नहीं करना है। और दूसरी साइड भी देखिए मैं इसी तरीके से स्टिच करूँगी।
देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पे स्टिच कर दिया और ये देखिए हमारा बैक साइड से थोड़ा सा ओपन सा है यहाँ से, जिससे कि हमें कान्हा जी को पहनाने में दिक्कत ना हो। अब मैंने यहाँ पे देखिए व्हाइट कलर में ऊन ले लिया है, इसे हमें देखिए इस तरीके से यहाँ पे जोड़ना है, ऐसे घुमाएंगे और ये इस तरीके से निकाल लेंगे, ये हमारी नॉट बन जाएगी और ये आगे नहीं आगे की तरफ हम ऊन को ले आएंगे। अब हमें यहाँ पे देखिए इस तरीके से एक चेन ले लेनी है। चेन ले ली हमने और चेन लेने के बाद जो हमारी नेक्स्ट चेन आएगी उसमें से देखिए हमें ऐसे चेन लाना है और ये एक सिंगल क्रोशा करना है। दो चेन एक साथ उतार देंगे। यहाँ देखिए सभी में एक एक चेन ही है, तो हमें यहाँ पे बिल्कुल आराम से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी बनाने में। अब देखिए यहाँ पे मैं नेक्स्ट चेन में डाल रही हूँ, एक्स्ट्रा जो ऊन है हमारी इन्हें हम साथ के साथ लेते हुए चलेंगे। ये देखिए दो चेन हो गई, इनको हमें एक साथ उतार देना है। फिर से हमें क्या करना है, नेक्स्ट चेन में जाना है। चेन ली हमने, अब दो हो गई हैं टोटल हमारी चेन। देखिए यहाँ पे इसको हमें एक साथ निकाल देना है। इससे क्या होगा, हमारी आउटलाइन बन जाएगी। ये देखिए सभी चेनों में से हमें सिंपली ये सिंगल क्रोशिया कर देना है और बहुत ज़्यादा टाइट हाथों से नहीं करेंगे, हल्के हाथों से करेंगे, जिससे कि हमारी जो फिनिशिंग है नेक की और फ्रंट की जो पट्टी है बहुत ही अच्छे से आ जाएगी। तो इसी तरीके से देखिए फ्रेंड्स हमें यहाँ पे सभी चेनों में से एक एक सिंगल क्रोशिया लेके पूरी रो जो है हमारी उसको हमें इस तरीके से आउटलाइन कर देनी है। बहुत सुंदर इसका लुक आ जाएगा और बनाना भी बहुत ईजी है। अब ठंड एकदम से होने लगी है तो आप इस तरीके की जैकेट बना के कान्हा जी को किसी भी ड्रेस के साथ पहना सकते हैं। तो देखिए हमारे यहाँ पे जितनी भी चेन आ रही हैं उन सभी में से हमें एक एक सिंगल क्रोशिया लेना है और लेके इस तरीके से आउटलाइन कर देनी है। ये देखिए हमारी ये जो नेक्स्ट चेन है यहाँ पे भी हमें सिंपली इसी तरीके से करना है। अब हमारा यहाँ पे देखिए जो जॉइंट था वो आ गया है। यहाँ पे बस हमें ऐसे ही सिंगल क्रोशिया करते हुए जाना है, अपने आप हमारी यहाँ पे शेप आ जाएगी। देखिए अब हम इस साइड वाली पट्टी पे आ जाएंगे। ये देखिए हमारी बहुत अच्छे से यहाँ पे शेप आ जाएगी नेक पे। ये देखिए सभी चेनों में से मैं एक सिंगल सिंगल क्रोशिया ले रही हूँ, कोई भी चेन है जो स्किप नहीं कर रहे हैं हम। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स हमें ये पूरी रो कंप्लीट करनी है। तो चलिए मैं इस रो को कंप्लीट करके दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारे यहाँ पे ये मैंने बॉर्डर बना लिया है। अब हमें देखिए इससे आगे क्या करना है। यहाँ पे देखिए हम एक दो दो चेन ले लेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमारी कोई चेन नहीं आएगी, यहाँ पे तो हमारी आउटलाइन थी तो चेन थी, ये तो हमने स्टिच किया है साइड का हिस्सा है, तो यहाँ पे चेन नहीं है। यहाँ पे आपको क्या करना है, यह एक दो तीन चार चार रो बनाई थी, वहीं के हिसाब से हमें अंदाजे से करना है। देखिए बराबर बराबर दूरी पे ये देखिए एक डबल क्रोशिया किया हमने, ठीक है, और ये हो गया हमारा यहाँ पे दो डबल क्रोशिया। फिर आगे चलेंगे, ये एक डबल क्रोशिया हो गया, क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे देखिए इस तरीके की होल से है, तो हमें क्या करना है, ज़्यादा जहाँ बड़े बड़े होल है वहाँ हम दो दो बार डबल क्रोशिया करेंगे। हमें बस सीधी रो बनानी है। देखिए एक होल ये आ गया हमारा, तो इसमें भी हम यहाँ पे दो डबल क्रोशिया कर लेंगे। अगर यहाँ पे चेन होती तो हम एक एक डबल क्रोशिया करते हैं हम यहाँ पे, और हमारी ये पूरी स्ट्रेट लाइन बन जाती। लेकिन यहाँ पे हमारी स्टिच हुई है तो ऐसा नहीं है। तो इस पर इस पर आपको थोड़ा सा आप अपने हिसाब से कर लीजिए, बहुत ज़्यादा घना घना ना करें जिससे कि यहाँ पे घूम जाए, ये गोलाई में आ जाए। तो देखिए स्ट्रेट आना चाहिए इस तरीके से। तो ये जो हमारे होल्स है, ये देखिए एक दो तीन, ये जो हमने रो बना रखी है उसी में से हमें करना है। पहली जो रो है उसमें से दो ले लेंगे, जो दूसरी रो है उसमें से दो डबल क्रोशिया लेंगे, और जो तीसरी रो है उसमें से भी डबल क्रोशिया। इसी तरीके से हमें ये डबल क्रोशिया कर करके कंप्लीट कर लेना है। और ये देखिए एक डबल क्रोशिया हम यहाँ से लेंगे, जहाँ से हमने स्टिच किया है ना, ये यहाँ से। इससे क्या होगा, हमारा बिल्कुल सीधा सीधा स्ट्रेट पट्टी सी बन जाएगी। देखिए यहाँ से हमें एक बार लेना है। अब ये जो फर्स्ट रो वाला जो होल है हमारा, इसमें से हमें फिर से दो बार डबल क्रोशिया लेना है। ये देखिए दूसरा डबल क्रोशिया का होल आ गया है, जो हमने रो बनाई थी ना उसी में से हमें देखिए दो बार डबल क्रोशिया ले लिया। तो देखिए हमारा कुछ ये इस तरीके से स्ट्रेट स्ट्रेट आ जाएगा। ये देखिए, और आप कोई कहेंगे भी नहीं आपको कि आपने ये स्टिच करके सिर्फ सीधी सीधी दो पट्टियों से बनाया है। तो देखिए ये हमारे ये रो है हमारी, जो हमने आड़ी से लिया ना पट्टियाँ, इसमें से भी हमें फिर से दो डबल क्रोशिया करना है। ये देखिए एक किया मैंने, ये दूसरा डबल क्रोशिया हो गया। अब आ गई हमारी नेक्स्ट रो, इसके होल में से भी हमें दो बार डबल क्रोशिया करना है। ये देखिए, और बहुत ही सुंदर हमारा बहुत ही आसान तरीके से जैकेट बन जाएगी। तो मैं इसी तरीके से पूरी रो फ्रेंड्स कंप्लीट कर लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स हमारी पूरी ये रो इस तरीके से कंप्लीट हो गई है। अब हमें जैसे दूसरी साइड से हमने लिया था उसी तरीके से करना। देखिए एक दो दो चेन लेंगे और यहाँ लाके जहाँ से हमारा ये वाइट कलर का ऊन स्टार्ट है यहाँ पे हमें ले जाके इसे ज्वाइन कर देना है इस तरीके से। ये हमारा यहाँ पे ज्वाइंट हो जाएगा। ये देखिए हमारा यहाँ पे भी ज्वाइंट हो गया, जैसे यहाँ पे ज्वाइंट था ना इसी तरीके से हमारा ये यहाँ पर भी ज्वाइंट हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स हमारा यहाँ पे इतनी आउटलाइन हो गई है। अब देखिए हम यहाँ पे चेन लेंगे, ये हमने दो चेन ले ली और दो चेन लेने के बाद देखिए जितनी भी हमारे यहाँ पे चेन आ रही है उसमें से हमें किस तरीके से लेना है। ये देखिए नेक्स्ट चेन ली, नेक्स्ट चेन में से हमने ये एक डबल क्रोशिया किया और दो चेन का एक डबल क्रोशिया ये हो गया। तो और इसके बाद क्या करना है, दो एक एक डबल क्रोशिया हो गया दो चेन में से। इसके बाद जो तीसरी जो चेन है उसमें से हमारी एक बार डबल क्रोशिया लेंगे, एक बार और लेंगे। तो दो चेन में से तो हमें एक एक बार डबल क्रोशिया लेना है और तीसरी चेन में से दो बार डबल क्रोशिया। ये देखिए एक चेन में से हमने ये एक डबल क्रोशिया ले लिया, फिर नेक्स्ट चेन में से भी एक डबल क्रोशिया ले लिया।
और जो थर्ड चेन आएगी ना फ्रेंड्स, उसमें से हमें यहाँ पे दो डबल क्रोशिया लेना है। तो ये देखिए सेम चेन में से हमने दो बार डबल क्रोशिया ले लिया। इस तरीके से हमें ये पूरी रो कंप्लीट करनी है। ये देखिए फ्रेंड्स हमारी ये पूरी रो कंप्लीट हो गई है और हम बिल्कुल यहाँ लास्ट में आ गए हैं देखिए। और ये जो लास्ट वाली जो चेन है इसमें से भी एक बार हम यहाँ पे डबल क्रोशिया लेंगे और डबल क्रोशिया करके बस हमें यहाँ से इस तरीके से धागे में नॉट लगा के धागे को कट कर देना है। ये देखिए हमारी कुछ इस तरीके से ये जैकेट बन जाएगी। ऊपर से थोड़ी सी फिटिंग की रहेगी और नीचे से थोड़ी सी ढीली आएगी, जिससे कि कान्हा जी बैक साइड से भी बहुत अच्छे से कवर हो जाएंगे। अब इतना करने के बाद देखिए हम यहाँ पे थोड़ी सी बाजू की भी आउटलाइन करेंगे। अब यहाँ से हमें देखिए जो हमारा ये जो बाजू का हिस्सा है, ये देखिए ये जो चेन हमें दिखाई दे रही है बिल्कुल लास्ट वाली जहाँ से हमने स्टिच किया हुआ है, यहाँ से हमें देखिए इस तरीके से धागा लगाना है। ये हमने नॉट लगाई और नॉट लगाने के बाद इधर ले आएंगे, एक चेन लेंगे और एक चेन लेने के बाद यहाँ हमें सभी चेन में से एक एक बार सिंगल क्रोशिया कर देंगे, जैसे हमने नेक पे किया था। देखिए यहाँ स्लीव पे आपको एक एक चेन मिल जाएंगी। देखिए इन्हीं चेनों में से आपको एक एक बार इस तरीके से सिंगल क्रोशिया करना है और सिंगल क्रोशिया करके पूरी जैकेट को हमें यहाँ से जो स्लीव है उसको फिनिशिंग करनी है। दोनों ही बाजू को देखिए हम इस तरीके से करेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमारा कुछ ये बॉर्डर बन के आ जाएगा और इसका लुक और भी अच्छा लगेगा। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स हमें दोनों स्लीव्स को फिनिश करना है आउटलाइन करके। बस हमें देखिए ये दो चेन लेनी है, दोनों चेन एक साथ उतार देनी है। ये देखिए ये हो गया हमारा पूरी जो स्लीव है, स्लीव की हमारी आउटलाइन ऐसे हो जाएगी और बहुत ही अच्छा लगेगा ये जैकेट कान्हा जी को आप जब पहनाएंगे। ये देखिए हमारी इस तरीके से यहाँ पे आउटलाइन हो गई। अब ये देखिए हमने यहाँ से ज्वाइन किया था, इतना ही हमारा आ गया। अब हमें सिंपली क्या करना है, यहाँ से ले जाके हमें इस तरीके से यहाँ से जहाँ से हमने स्टार्ट किया था यहाँ से हमें इस तरीके से लॉक कर देना है और देखिए हमारी बाजू की शेप आ जाएगी। बस हमें यहाँ से अब कट करके निकाल देना है। हमारी यहाँ पे स्लीव बन गई है और धागे को हम अंदर ले जाके इस तरीके से अंदर एडजस्ट कर देंगे। देखिए इस तरीके से हमें एडजस्ट करना होता है। अंदर से आप किसी भी धागे में से ऐसे क्रोशिया हुक डालिए और इसे इस तरीके से निकाल के एडजस्ट कर दीजिए। बहुत ही आसानी से आप कर देंगे, लेकिन अगर धागे दिखते रहेंगे तो फिर ये हमारी जो है ड्रेस में फिनिशिंग अच्छी नहीं आएगी। तो जब भी आप धागे कट करें तो इस तरीके से उसे सेट ज़रूर करिए। तो ये देखिए हमारी इस तरीके से आउटलाइन हो गई है। मैं इसी तरीके से बाजू की दूसरी साइड को भी आउटलाइन कर लेती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, हमारी जैकेट बिल्कुल बनके रेडी हो गई है। हम यहाँ पे एक चिट चैट बटन लगा देंगे इस तरीके से, या फिर हम यहाँ पे डोरी लगा देंगे, उससे हम कान्हा जी को पहनाएंगे। तो डोरी देखिए इस तरीके से लगा सकते हैं। ये हमने इस तरीके से नॉट लगाई, नॉट लगा के यहाँ से इस तरीके से बस हमें सिंपल चेन बना देनी है। दोनों साइड से इसी तरीके से चेन बना देंगे, हमारी बांधने की डोरी ये तैयार हो जाएगी। आप यहाँ पे बटन भी लगा सकते हैं, आपकी मर्जी है। तो जो भी आपको सूटेबल लगता हो आप उसे बना सकते हैं, लगा सकते हैं। और इस तरीके से हमारी देखिए जैकेट बिल्कुल बन के रेडी हो गई है। ये जैकेट आप चार नंबर और पाँच नंबर कान्हा जी को पहना सकते हैं। ये देखिए हमारी इस, इस तरीके से डोरी बन के रेडी हो गई है। यहाँ से कट कर देंगे, कट करके निकाल देंगे और दूसरी साइड भी इसी तरीके से डोरी बना लेंगे। तो चलिए मैं इसे कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे डोरी बना ली है। इसको हम इस तरीके से बांध के कान्हा जी को आराम से पहना सकते हैं। अब बना लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स कैप, मैंने यहाँ पे देखिए छब्बीस चेन लेके तीन रो बनाई है। तीन रो हमने डबल क्रोशिया की बनाई है। और इतना करने के बाद देखिए सेम हमने ऐसे ही पट्टी बनाई जैसी हमने जैकेट के लिए बनाई थी। अब हमें क्या करना है, तीन रो बनाने के बाद इस तरीके से हमें यहाँ पे नॉट लगाना। देखिए जैसे हमने पहले नॉट लगा के ऊन को जोड़ा था, बस हमें सिंपली इधर से निकाल लेना है। ब्लू वाली ऊन को इस तरीके से खींचना है। ये देखिए अब हम यहाँ पे एक चेन ले लेंगे और अच्छे से धागे को खींचेंगे। खींचने के बाद देखिए जो हमारी नेक्स्ट चेन आएगी उसमें हमें हाफ डबल क्रोशिया करना है। ये देखिए इस तरीके से एक हाफ डबल क्रोशिया किया, नेक्स्ट चेन में भी एक हाफ डबल क्रोशिया करेंगे। तीन चेन ली, तीनों चेन एक साथ उतार दी और इस तरीके से करते हुए हमें पूरी रो कंप्लीट करनी है। इससे क्या होगा, हमारी आउटलाइन हो जाएगी थोड़ी और सुंदर लगेगा हमारा कैप भी। तो आप इस तरीके से एक रो हाफ डबल क्रोशिया की कर लीजिए। टोटल हमारे यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया की रो हो जाएंगी और चौथी जो रो होगी हमारी हाफ डबल क्रोशिया की होगी। इतना करने के बाद हमारी यहाँ पे पट्टी एक रेडी हो जाएगी। चलिए मैं ये रो भी कंप्लीट कर लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने पूरी पट्टी बना के यहाँ पे कंप्लीट कर ली है। अब हमें देखिए इस तरीके से इसे स्टिच कर देना है। साइड से जो हमारी दोनों सिलाई है, जो दोनों पट्टियों की साइड है, उसको हमें इस तरीके से सिल देना और नीचे से भी अच्छे से जो हमारी नीचे की वाइट पट्टी है उसे भी अच्छे से सिल देना। पूरी पट्टी को हम ऐसे चेन पकड़ते पकड़ते यहाँ से स्टिच कर देंगे और धागों को भी साथ के साथ यहाँ पे इस तरीके से एडजस्ट कर देना और एक्स्ट्रा धागों को हमें यहाँ पे कट कर देना है। अब देखिए हमने यहाँ तक बिल्कुल कोने तक आ गए हैं। अब हमें क्या करना है, जैसे ऊपर की जो हमारी पट्टी है उस पर हमें इस तरीके से कच्चा सा करना है कप पूरा जो पट्टी है उस पर कच्चा सा करके सारे जो हमें धागा होगा उसको अच्छे से टाइट से खींच देंगे। जैसे हम प्लीट्स वगैरह का चुन्नट वगैरह बनाते हैं उस तरीके से हमें यहाँ पे हल्का सा कच्चा करके धागे को खींचना, जिससे कि हमारा ये बिल्कुल श्रिंक होके ऐसे इकट्ठा हो जाएगा। और बस हमें यहाँ पे अच्छे से दो तीन बार इस अच्छे से टक कर देना। टक करने के बाद एक्स्ट्रा बचे धागे को हमें कट कर देना। हमारी यहाँ पे कैप बन के बिल्कुल रेडी हो जाएगी। ये देखिए हमने यहाँ पे बिल्कुल टक कर दिया और यहाँ पे नॉट भी लगा दिया। अब एक्स्ट्रा धागे को हमें यहाँ से कट कर देना है बस। और ये देखिए इस तरीके से पलटेंगे तो हमारी बिल्कुल कैप बन के बिल्कुल रेडी हो चुकी है कान्हा जी के लिए। ये कैप पाँच नंबर कान्हा जी को बहुत ही आसानी से आ जाएगी फ्रेंड्स। ये मेरे पाँच नंबर के कान्हा जी हैं। तो चलिए हम कान्हा जी को जैकेट पहना के दिखा देते हैं। ये देखिए आप ये जैकेट फ्रंट से भी ओपन पहना सकते हैं और बैक साइड से भी ओपन पहना सकते हैं। कोई भी ड्रेस पहना रखी हो आपने, जैसे कप कपड़ों की जैसे आप पहनाते हैं उसके ऊपर से आप ये जैकेट कान्हा जी को बहुत ही आसानी से पहना सकते हैं। हल्की फुल्की ठंड के लिए बहुत ही अच्छी लगेगी ये जैकेट कान्हा जी को। और साथ में हमने कैप भी बना दी है, इसकी पैंट भी बनाएंगे हम, उसको हम नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे। आप कमेंट करके बताइएगा अगर आपको पैंट भी बनानी हो तो मैं पैंट बनाना भी बता दूंगी। एक ही वीडियो में पैंट भी बनाऊंगी तो फ्रेंड्स वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी, तो इसीलिए जो हम पैंट बनाएंगे वो नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे। आशा करती हूँ फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। आप में से काफ़ी नाइन्टी परसेंट लोग ऐसे हैं जो वीडियोस तो देखे हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि आपको ऐसी ही वीडियोस मेरे चैनल पर मिलती रहती हैं। आशा करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी कान्हा जी की ये जैकेट। तो चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं ऐसी किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी को राधे राधे।